तो गाइस मैं हूं ankit और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. शुरू करते हैं गाइस सबसे पहले फ्राइडे नाइट SmackDown की प्रीव्यू से। एंड ये वाला SmackDown का एपिसोड कोई छोटा मोटा एपिसोड नहीं है गाइस, बिल्कुल मिस करने लायक नहीं है। यहाँ पे ड्राफ्ट के night 1 को WWE करेगी किक ऑफ। SmackDown के लिए एज सच बहुत एडवर्टाइज नहीं है क्योंकि इनको एडवर्टाइज करने की जरूरत है भी नहीं। Usos versus Kevin Owens and Sami Zayn, ये वाला मैच एडेड है। ये टाइटल मैच होने वाला है अनडिस्प्यूटेड टैग टीम चैंपियनशिप का। इस मैच पे नजरें रखनी काफ़ी जरूरी है, कुछ यहाँ पे इंटरेस्टिंग हो सकता है जो कि फ्यूचर आने वाले इनके प्लान्स को टीज कर सकता है, या फिर हो सकता है कि कल आपको टाइटल चेंज ही देखने को मिल जाए क्योंकि कल ड्राफ्ट भी है, तो ये भूलना नहीं है। इसके बाद ज़ेलिना वेगा और सोन्या डेविल का मैच होगा एंड ड्राफ्ट होगा। बस यही कुछ है SmackDown के लिए। एडवर्टाइज्ड मल्टीपल राउंड्स होंगे ड्राफ्ट के। अब देखना है 3 राउंड होते हैं या 4 होते हैं या फिर 5 6 7 8 कितने होते हैं, WWE कितने राउंड में कितने पिक्स लेती है वो देखना होगा। लेकिन ड्राफ्ट कल है तो SmackDown सुबह 5:30 में आएगा, बिल्कुल मिस नहीं करना है गाइस आपको, उसके लिए वेट करना है। एंड उसके बाद वीडियो तो आएगी, मैं आपको सब बता दूंगा कौन सा सुपरस्टार किधर गया। वैसे SmackDown की बात की तो SmackDown में पॉसिबली आपको कल कुछ चेंजेस देखने को मिल सकते हैं। ये चेंजेस स्क्रिप्ट की बात नहीं हो रही है, एटमॉस्फेयर के अंदर कुछ चेंजेस हो सकते हैं। अब इसका मतलब ये नहीं कि आपको बिल्कुल एक ब्रांड न्यू स्टेज देखने को मिल जाएगा। जेरो न्यूज़ का कहना है expect some subtle changes, subtle cosmetic changes tomorrow. No this is not the ropes और स्टेजिंग। तो स्टेज एंड रोप्स में कुछ यहाँ पे चेंजेस वगैरह नहीं है, लेकिन मे बी आपको ग्राफिक्स के अंदर कुछ चेंजेस या फिर कुछ चेंजेस देखने को मिल सकते हैं, ऐसा कुछ रिपोर्ट का कहना है। लेकिन मेरा मानना है कि अगर WWE ऐसा कुछ करेगी तो I think वो ड्राफ्ट के बाद करेगी, जब चीज़ें फ्रेश तरीके से चालू होती है, यानी कि अगले SmackDown से मैं भी करेगी। लेकिन फिर भी यहाँ पे अगर बताया गया तो मैं आपको बता दे रहा हूँ, अगर आप लोग चाहो तो नज़र रख सकते हो, बाकी होगा नहीं होगा वो तो हमें मालूम चल ही जाएगा। Austin Theory की बात करते हैं गाइस। सो Austin Theory को पिच करा गया है future world heavyweight championship shot के लिए। रेसलिंग ब्लॉग की तरफ से रिपोर्ट निकल के सामने आई है, आप लोग देख सकते होगे। यहाँ पे बताया गया है कि Austin Theory को रिएक्शन देखते हुए WWE ने प्लान करके रखा है कि फ्यूचर में इनको टाइटल शॉट देंगे। यहाँ पे लिखा गया है I have received information that management is really confident with how Austin Theory has been working lately and the reaction he is receiving from fans. It was also mentioned their plan on the possibility giving a world title shot to Theory later on the year. तो यहाँ पे बताया गया है कि WWE रिएक्शन वगैरह देख रही है एंड जिस तरीके से Austin Theory काम कर रहे हैं WWE से काफ़ी ज़्यादा खुश है, काफ़ी अप्रिशिएट करने वाली बात है थ्योरी के लिए। तो ऐसे में WWE उनको इन फ्यूचर एक वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप का शॉट दे सकती है। एंड अगर रिएक्शंस अच्छे आते रहें, रिएक्शन अच्छे का मतलब ये नहीं कि आपको चीयर मिले, अच्छे का मतलब है बस क्राउड आप पे रिएक्ट करे, चाहे वो आप पे बू कर रही है चाहे वो आपको चीयर कर रही है, रिएक्शन मैटर करता है, वो पॉजिटिव है नेगेटिव वो मैटर नहीं करता WWE के लिए। तो अगर ये रिएक्शंस लेते आते हैं Austin Theory रेगुलरली आने वाले टाइम में भी, तो उनको फॉर श्योर एक फ्यूचर वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप का शॉट मिलेगा। अब वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप की बात की तो ये जो नई वाली चैंपियनशिप है गाइस, ये जो अभी इंट्रोड्यूस हुई है रिसेंटली रॉ के अंदर, ये वाली चैंपियनशिप आपको इंट्रोड्यूस होते हुए देखने को मिलने वाली थी WrestleMania से पहले ही। अब यहाँ पे क्या रिपोर्ट है, डेव मेल्टजर ने बताया कि WWE के ओरिजिनल प्लान्स थे कि WrestleMania के अंदर Drew McIntyre versus Cody Rhodes versus Seth Rollins का जो मैच पिच था वो इसी वाली टाइटल के लिए होता, नई टाइटल के लिए। यानी कि अगर रॉक आ जाते रोमन से भिड़ने के लिए तो रोमन का मैच जो कोडी से हुआ वो तो नहीं होता, हमें पता है। तो ये जो इनका मैच होता है triple threat Drew versus Cody versus Seth, ये इस टाइटल के लिए होता है एंड ये टाइटल पहले ही इंट्रोड्यूस करा दी जाती। दैट मीन्स कि ये टाइटल डब्ल्यू डब्ल्यू ने पहले से ही बना के रखी थी। तो यहाँ पे गाइस ये डिज़ाइन आपको पहले ही WrestleMania में देखने को मिल जाता एंड अभी तक आपको एक नया चैंपियन भी देखने को मिल जाता। तो ये कुछ बताया जा रहा है। बाकी अब रॉक नहीं है तो प्लान्स पूरे चेंज हो गए। अब नाइट ऑफ चैंपियंस में आपको एक चैंपियन क्राउन होते हुए देखने को मिलेगा। आगे बढ़ते हैं guys, Bray Wyatt and Alexa Bliss की बात करते हैं। एक बहुत नोटेबल चीज़ बताई है डेव मेल्टजर ने। मेल्टजर कह रहे हैं कि अगर आप एक चीज़ नोटिस करो तो Bray Wyatt और Alexa Bliss still W W के अंदर हैं, ऐसा तो नहीं कि डब्ल्यू डब्ल्यू के अंदर वह है नहीं, है तो कंपनी के अंदर रिलीज तो नहीं हुए हैं। इसके बावजूद डब्ल्यू डब्ल्यू ने उनको इंटेंशनली ड्राफ्ट के लिए एलिजिबल नहीं रखा है। दोनों मेगा स्टार है लेकिन इसके बावजूद, तो इसका मतलब ये भी हो सकता है कि डब्ल्यू डब्ल्यू उनको जो है एज सरप्राइज लाना चाहती हो ड्राफ्ट के अंदर। ये कुछ कहा है डेव मेल्टजर ने। सो ये चीज़ नोट करने वाली है। मैंने आपको बताया था सुबह वाली वीडियो के अंदर शायद, या फिर कल बताया था, मैंने बताया तो था आपको कि SmackDown में जो है बैक स्टेज अंकल हाउडी के props and Firefly Funhouse के प्रॉप्स वगैरह रखे हुए हैं। So maybe W W as possible surprise Alexa और Bray Wyatt को ड्राफ्ट कर सकती है, ये डेव मेल्टजर का कहना है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं हम लोग अपनी आखिरी स्टोरी के बारे में जो कि मेजर आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं हम लोग अपनी मेजर स्टोरी के बारे में जो कि अपनी आखिरी स्टोरी आज की वीडियो की एंड इसके बाद सीधा ड्राफ्ट के बाद मिलेंगे यानी कि कल। तो ये है मेजर Draft spoilers को लेके गाइस। अगर आप चाहो तो अपना मजाक किरकिरा ना करो तो उसके लिए आप लोग ये अपडेट स्किप कर सकते हो, लास्ट में रखी मैंने इसलिए, यहाँ पे पॉसिबली आपका मजा स्पॉइल हो सकता है। तो कौन से सुपरस्टार्स कहाँ पे ड्राफ्ट हो रहे हैं इसको लेके पी डब्ल्यू इंसाइडर की रिपोर्ट है। पी डब्ल्यू इंसाइडर की तरफ से रिपोर्ट निकल के सामने आई है, देख सकते हो कि आप लोग। P W Insider has reported that the entire bloodline which includes undisputed universal champion Roman Reigns, Solo Sikoa, Paul Heyman and the Usos are set to remain on SmackDown. तो यहाँ पे कहना है कि Roman Reigns, Solo Sikoa, Paul Heyman and Usos पूरी ब्लड लाइन SmackDown पे ही ड्राफ्ट होगी। भले ही रोमन एंड सोलो कल ड्राफ्ट होंगे एंड usos भले ही रॉ में ड्राफ्ट होंगे, इसके बावजूद ये सारे के सारे SmackDown के लिए ही पिक किए जाएंगे। देन बताया गया है Cody Rhodes will also be staying on Raw for the time being. The W W wants to keep Rhodes and and the Bloodline apart. This also means we will not be getting a Reigns versus Rhodes rematch in the near future. Cody Rhodes को SmackDown पे नहीं लिया जाएगा। कोडी रोड्स जाने वाले मंडे नाइट रॉ के अंदर। रोमन वर्सेस कोडी का रीमैच अभी हमसे बहुत दूर है। तो ये चीज़ यहाँ पे क्लियर कर दी गई है। वैसे अगर आप लोग स्पॉइलर सुन, सुन रहे हो तो भाई कमेंट करके बताना ज़रूर से कि क्या आप भी स्पॉइलर सुनने वाली गैंग में सो या फिर नहीं। इसके बाद आगे क्या है, इसके बाद बताया जा रहा है it was also reported that the undisputed tag team champions Kevin Owens and Sami Zayn are going to be on Raw. The Judgment Day consisting of SmackDown Women's Champion Rhea Ripley, Dominik Mysterio, Damian Priest and Finn Balor are moving to SmackDown as well as United States Champion Austin Theory. Imperium consisting of Intercontinental Champion Gunther, Ludwig Kaiser and Giovanni Vinci are set to move to Raw. तो यहाँ पे बताया गया है कि जो जजमेंट डे है वो जाएगी आपको सीधा सीधा कहाँ पे, SmackDown पे, पूरी की पूरी Judgment Day. Kevin Owens and Sami Zayn जाएंगे मंडे नाइट रॉ के अंदर, थ्योरी आ जाएंगे SmackDown में एंड यहाँ पे जो गंथर है एंड उनकी पूरी इंपीरियम वो रॉ के अंदर चली जाएगी। एंड में एनएक्सटी कॉलअप्स को लेकर रिपोर्ट यही है यहाँ पे कि एनएक्सटी से आप एक्सपेक्ट कर सकते हो प्रीटी डेडली को, एल्जा ड्रैगोनोव को, कैमरन ग्राइम्स को, जोई स्टार्क को, टायलर बेट को एंड ब्रॉन ब्रेकर को। तो ये है गाइस Massive SPOILERS। अगर आपने SPOILERS सुन लिए तो कमेंट करके बताना कि हाँ भाई मैं SPOILERS सुनने वालों में से हूँ। बाकी इस वीडियो के लिए यही अपडेट्स थी। अब हम लोग सीधा मिलेंगे कल ड्राफ्ट के बाद, देखते हैं कौन कहाँ ड्राफ्ट होता है। SmackDown मिस बिल्कुल मत करना। कितना एक्साइटेड हो ड्राफ्ट के लिए कमेंट करके बताओ। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना चैनल को। मिलते हैं अपने नेक्स्ट ऑफर काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो में।